Jeito de rica, né não? Por quê? Ah, sei lá, pelo cabelo. Se for, qual o problema? Qual o problema?
ये कहानियां इस बात को समझाती हैं कि कैसे दस महाविद्याओं का प्रकट होना हुआ और Devi Shakti का शिव और अन्य प्रमुख देवताओं से क्या संबंध है। यहाँ महाविद्याओं की उत्पत्ति की कहानियां दी गई हैं। एक दस महाविद्याओं की उत्पत्ति। दस महाविद्याओं की सबसे प्रसिद्ध उत्पत्ति की कहानी शिव और सती, जो शक्ति का एक रूप है, के चारों ओर घूमती है। सती और शिव की कहानी। एक दिन देवी सती, जो शिव की पत्नी थीं, ने अपने पिता दक्ष द्वारा आयोजित एक यज्ञ में जाने की इच्छा व्यक्त की। शिव जानते थे कि दक्ष उनके विवाह को स्वीकार नहीं करते और उनकी बुरी मंशा है, इसलिए उन्होंने सती को यज्ञ में जाने से मना कर दिया। लेकिन सती ने यज्ञ में जाने की ठान ली थी और शिव उन्हें अकेले जाने नहीं देना चाहते थे, इसलिए उन्होंने उन्हें रोकने की कोशिश की। जब सती को एहसास हुआ कि शिव उन्हें जाने नहीं देंगे, तो उन्होंने अपनी दस विभिन्न रूपों में प्रकट होकर शिव को घेर लिया। इन रूपों ने शिव को चारों दिशाओं से घेर लिया और अपनी शक्तिशाली और भयंकर रूप दिखाए। उन्होंने बताया कि वे महादेवी के रूप हैं और अस्तित्व के विभिन्न पहलुओं का प्रतिनिधित्व करती हैं: सृजन, संरक्षण, विनाश, ज्ञान और शक्ति। इन दस रूपों को दस महाविद्या के रूप में जाना गया, जिन्होंने बताया कि वे शिव से भी परे हैं और उन्हें कमतर नहीं आंका जाना चाहिए। इन शक्तिशाली रूपों को देखकर शिव समझ गए कि सती का निर्णय अडिग है और उन्होंने उन्हें यज्ञ में जाने की अनुमति दे दी। इस घटना ने दस महाविद्याओं के प्रकट होने का संकेत दिया, जो देवी के विभिन्न शक्तिशाली रूप हैं। महाविद्याओं की व्यक्तिगत उत्पत्ति की कहानियां। दो काली उत्पत्ति की कहानी। काली को आमतौर पर माना जाता है कि वे दुर्गा के माथे से उस समय प्रकट हुई थी जब वे राक्षस रक्तबीज से युद्ध कर रही थी। जब भी रक्तबीज का खून जमीन पर गिरता, एक नया राक्षस पैदा हो जाता। काली ने अपनी भयंकर शक्ति से रक्तबीज का खून पीकर उसे हराया, ताकि उसका खून जमीन पर न गिर सके। प्रतीकात्मकता। काली अज्ञानता, बुराई और अहंकार को नष्ट करने वाली देवी है। तीन तारा उत्पत्ति की कहानी। एक कथा के अनुसार तारा समुद्र मंथन के दौरान प्रकट हुई, जब समुद्र से अमृत प्राप्त करने के लिए देवता और असुरों ने समुद्र मंथन किया था। जब शिव ने समुद्र से निकले विष को पिया, तो वह उन्हें भीतर से जलाने लगा। तारा ने प्रकट होकर शिव को अपनी गोद में ले लिया और उन्हें अपने स्तन का दूध पिलाकर विष को निष्क्रिय कर दिया। प्रतीकात्मकता। तारा वह करुणामयी माता है जो अपने भक्तों को संकट, मृत्यु और विपत्तियों से बचाती हैं।
चार त्रिपुर सुंदरी षोडशी। उत्पत्ति की कहानी त्रिपुर सुंदरी देवी के सबसे सुंदर और युवा रूप को माना जाता है। कुछ परंपराओं के अनुसार वे शक्ति का सर्वोच्च रूप हैं, जिनसे अन्य सभी देवियों का प्राकट्य हुआ है। उन्हें ललिता के रूप में भी पहचाना जाता है, जो सौंदर्य, प्रेम और चेतना की सर्वोच्च देवी हैं। एक प्रसिद्ध कथा में उन्होंने अपनी सुंदरता और शक्ति से राक्षस भंडासुर का सहार किया। प्रतीकात्मकता, वे सर्वोच्च चेतना और सौंदर्य, ज्ञान और शक्ति के मेल का प्रतीक हैं, जो तीनों लोकों से परे है। पांच भुवनेश्वरी। उत्पत्ति की कहानी भुवनेश्वरी, जिन्हें विश्व की रानी के रूप में जाना जाता है, सृष्टि से पहले अस्तित्व में थी। वे उस अंतरिक्ष को उत्पन्न करती हैं जिसमें ब्रह्मांड प्रकट होता है। वे उस विराट रूप का प्रतीक हैं जिससे संसार का जन्म हुआ। प्रतीकात्मकता, भुवनेश्वरी ब्रह्मांड का प्रतिनिधित्व करती हैं, जो विशालता, स्थान और सृजन की शक्ति का प्रतीक है। छह भैरवी। उत्पत्ति की कहानी भैरवी देवी का संबंध शक्ति के उग्र और क्रोधी रूप से है। कई कहानियों में उन्हें दुर्गा का अवतार माना जाता है और युद्धों में देखा जाता है, जहां वे राक्षसों और बुराइयों का नाश करती हैं। उनका आह्वान युद्ध के समय या कठिनाई के दौरान किया जाता है, ताकि वे भय और अज्ञानता को नष्ट कर सकें। प्रतीकात्मकता, भैरवी भय को दूर करने और अज्ञानता और नकारात्मकता के विनाश का प्रतीक है। सात छिन्नमस्ता। उत्पत्ति की कहानी छिन्नमस्ता की उत्पत्ति आत्मबलिदान और रूपांतरण का प्रतीक है। एक कथा के अनुसार छिन्नमस्ता ने अपने सेवकों की भूख मिटाने के लिए अपनी गर्दन काट ली और उनके रक्त से उन्हें तृप्त किया। उन्होंने स्वयं भी अपना रक्त पिया, जो उनकी आत्मनिर्भरता को दर्शाता है। प्रतीकात्मकता, छिन्नमस्ता अहंकार के त्याग और भौतिक और शारीरिक आसक्तियों के पार जाने का प्रतीक है। आठ धूमावती। उत्पत्ति की कहानी धूमावती का वर्णन एक ऐसी देवी के रूप में किया गया है जो सती द्वारा स्वयं को अपने पिता दक्ष के यज्ञ में आहुति देने के बाद प्रकट होती है। वे विधवा देवी के रूप में प्रकट होती हैं, जो शून्यता, मृत्यु और विघटन का प्रतीक है। वे जीवन के अंधकारमय और निराशाजनक पहलुओं का प्रतिनिधित्व करती हैं। प्रतीकात्मकता, धूमावती जीवन की अशुभता का प्रतीक है, हानि, दुख और मृत्यु। फिर भी वे इन अनुभवों से प्राप्त होने वाले ज्ञान का भी प्रतिनिधित्व करती हैं।
नौ बगलामुखी। उत्पत्ति की कहानी। बगलामुखी की उत्पत्ति तब होती है जब एक महान तूफान पूरे ब्रह्मांड को नष्ट करने की ओर बढ़ रहा था। देवताओं ने उनकी प्रार्थना की और उन्होंने प्रकट होकर तूफान को अपनी शक्ति से रोक दिया। एक अन्य कथा में वे एक ऐसे राक्षस को रोकती हैं जो अपनी वाणी से सब कुछ नष्ट कर सकता था और उसका जीभ खींच लेती हैं। प्रतीकात्मकता। बगलामुखी वाणी की शक्ति और दुश्मनों पर नियंत्रण का प्रतीक है। उनका आह्वान कानूनी विवादों में विजय और विरोधियों पर जीत प्राप्त करने के लिए किया जाता है। दस मातंगी। उत्पत्ति की कहानी। मातंगी ज्ञान और वाणी की देवी हैं, जिनका संबंध आमतौर पर हाशिए पर खड़े लोगों और निम्न वर्ग से होता है। वे सरस्वती का अवतार मानी जाती हैं, लेकिन वे वह ज्ञान और बुद्धिमत्ता का प्रतिनिधित्व करती हैं जो अपरंपरागत स्रोतों से प्राप्त होती है। वे कला, संगीत और संवाद पर नियंत्रण प्राप्त करने के लिए पूजी जाती हैं। प्रतीकात्मकता। मातंगी उस ज्ञान का प्रतीक है जो जीवन के अनियमित और अनूठे अनुभवों से प्राप्त होता है। ग्यारह कमला। उत्पत्ति की कहानी। कमला महाविद्याओं की अंतिम देवी हैं और लक्ष्मी का tantrik रूप मानी जाती हैं, जो धन और समृद्धि की देवी हैं। वे समुद्र मंथन के दौरान प्रकट हुई थीं, जब देवता और असुर समुद्र से अमृत निकाल रहे थे और कमला, लक्ष्मी, कमल धारण कर प्रकट हुई। प्रतीकात्मकता। कमला समृद्धि, सौंदर्य और भौतिक संपत्ति का प्रतीक है, लेकिन वे आध्यात्मिक समृद्धि और उदारता का भी प्रतीक हैं। निष्कर्ष। दस महाविद्याएं केवल शक्ति और विनाश की देवियां नहीं हैं, वे स्त्री शक्ति की पूरी परिधि का प्रतिनिधित्व करती हैं। उनकी कहानियां जीवन के विभिन्न पहलुओं जैसे सृजन, संरक्षण, विनाश और रूपांतरण पर जोर देती हैं। दस महाविद्याएं अपने भक्तों का मार्गदर्शन करती हैं और उन्हें सांसारिक आसक्तियों और अहंकार से मुक्ति दिलाती हैं।